दोस्तों, अगर आपके पास normal LED TV है और आप उसे स्मार्ट बनाना चाहते हैं, एंड्रॉयड बनाना चाहते हैं, तो आज दोस्तों मैं इसी के बारे में बात करने वाला हूं कि आप अपने normal LED TV को किस प्रकार से एंड्रॉयड या फिर स्मार्ट बना सकते हैं। आपको किसी भी normal LED TV को एंड्रॉयड बनाने के लिए दो तरीके हैं। एक जो पहला तरीका है कि आपको अपना जो LED TV है तो मैकेनिक के पास ले जाना होगा और आपको एक एंड्रॉयड स्मार्ट जो मदरबोर्ड है उसे दोस्तों आपको इंस्टॉल करवाना होगा, जो कि आपको महंगा पड़ेगा। और जो दूसरा तरीका है वह है कि आप बिना अपने टीवी को ओपन किए हुए आप स्वयं से घर बैठे अपने normal LED TV को आप एंड्रॉयड या स्मार्ट बना सकते हैं। इसलिए दोस्तों आपको मार्केट में इस प्रकार से Android tv box आपको मिल जाता है। आज दोस्तों मैं इसी के बारे में बात करने वाला हूं कि आप बहुत ही आसान तरीके से घर बैठे अपने normal LED TV को स्मार्ट बना सकते हैं। तो यह दोस्तों HDMI cable है जो कि आपको इस बॉक्स के साथ में मिलता है। यह दोस्तों एंड्रॉयड बॉक्स है। इसके साथ में आपको इस प्रकार से रिमोट भी मिलता है। ये दोस्तों पाँच वोल्ट दो एम्पियर का एडाप्टर है और यह एंड्रॉयड बॉक्स है जिसे कि आप अपने टीवी के साथ में कनेक्ट करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह एम एक्स नाइन के नाम से एक Android tv box है। अगर दोस्तों आप अपने टीवी को स्मार्ट बनाना चाहते हैं तो आपको किसी भी कंपनी का एक एंड्रॉयड बॉक्स लेना होगा। दोस्तों मैं आपको इसे चालू करके दिखाता हूं और टीवी के साथ में आपको कनेक्ट करके इसका जो इंटरफेस है आपको दोस्तों मैं दिखाता हूं। हमें इसे चालू करने के लिए पाँच वोल्ट सप्लाई देना होगा। तो हम दोस्तों इस अडाप्टर का कनेक्शन यहाँ कर लेंगे। अगर आपके पास Crt TV है तब दोस्तों आपको अपने Crt TV के लिए इस प्रकार से पिन वाला आपको ए भी लेड लेना होगा, जिस पर आपको एक तरफ यह पिन मिल जाएगा, जो कि आप अपने Crt टीवी पर लगा देंगे। और इसे दोस्तों आप इस टीवी के इस ए वी वाले सॉकेट पर लगा देंगे। अगर दोस्तों आपके पास LED TV है तो आप इस एच डी एम आई केबल को लगा सकते हैं। मैं दोस्तों आपको इस एच डी एम आई केबल को लगाकर इस बॉक्स को चालू करके आपको दिखाता हूं। आप देख सकते हैं यह चालू हो चुका है। अगर दोस्तों आप इस एंड्रॉयड बॉक्स को मेन पावर से चालू करते हैं तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है। आपके जितने भी एंड्रॉयड बॉक्स हैं, एंड्रॉयड सेटअप बॉक्स हैं, तो चालू होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, उसे स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है, तो आपको कुछ मिनट का वेट करना होगा। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसका जो इंटरफेस है इस प्रकार से हमें देखने को मिल रहा है। इस पर आपको गूगल प्ले मिल जाता है। अगर आप कोई एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड कर सकते हैं। इसे दोस्तों आपको चालू करने के बाद आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाना होता है और यहाँ दोस्तों आपको वाईफाई का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल के इंटरनेट से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ वाईफाई वाले ऑप्शन पर जाकर अपने मोबाइल के इंटरनेट से आपको कनेक्ट कर लेना है। आपको अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट चालू कर लेना है, डाटा चालू कर लेना है और आप दोस्तों इस वाईफाई वाले ऑप्शन पर जाकर अपने इस बॉक्स को इंटरनेट से कनेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको मैं कोई भी एक एप्लीकेशन चालू करके दिखाता हूं। तो हम जाएंगे एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पर। आप देख सकते हैं कि यहाँ आपको गूगल क्रोम, फेसबुक, ट्विटर, आपको दोस्तों इस पर बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं नेटफ्लिक्स, यूट्यूब। तो मैं दोस्तों आपको यूट्यूब चलाकर दिखाता हूं। आपको सबसे पहले अपने बॉक्स को आपके मोबाइल के इंटरनेट से कनेक्ट कर लेना है। आप देख सकते हैं यूट्यूब हमारा ओपन हो चुका है। अब दोस्तों आप किसी भी वीडियो को बड़ी आसानी से चालू कर सकते हैं।
आप देख सकते हैं हमारा जो वीडियो है तो चालू हो चुका है। अब दोस्तों मैं बैक हो जाता हूँ। इस प्रकार से आप अपने LED TV को, जो कि आपका normal LED TV है, या दोस्तों अगर आपके पास डब्बे वाला Crt TV है, तो आप इस एंड्रॉयड बॉक्स को ख़रीद कर लगा सकते हैं और अपने टीवी को स्मार्ट बना सकते हैं, एंड्रॉयड बना सकते हैं।